आयुर्वेद में तीन तरह के तिलों का सेवन बढ़िया बताया गया है और उनमें सबसे ज़्यादा बढ़िया बताया गया है काले तिलों का सेवन। तीन तरह के तिल होते हैं, सफ़ेद तिल, लाल तिल और काले तिल। सबसे ज़्यादा जो पौष्टिक होते हैं वो माने जाते हैं काले तिल। तो आज हम बनाएँगे काले तिल के लड्डू। आप सभी को lohri और makarsankranti की हार्दिक शुभकामनाएँ। स्वागत है आप सबका आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल Tejas madaan पर। चलिए बनाते हैं tilke laddu। tilke laddu बनाने के लिए मैंने लिए हैं आधा किलो काले तिल। इसे मैंने साफ़ कर लिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम तीन से चार मिनट तक इन्हें ड्राई रोस्ट करेंगे, यानी कि बिना घी या ऑयल के इसे हम लगातार हिलाते हुए चार मिनट तक भूनेंगे। फिर हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे।
आधा किलो तिल थे तो हम आधा किलो ही गुड़ लेंगे। गुड़ को धीमी आंच पर कढ़ाई में डालकर हम मेल्ट करेंगे। इसमें दो से तीन चम्मच देसी घी के डालेंगे। आंच को हमें बिल्कुल ही धीमा रखना है, नहीं तो जो गुड़ है वो जल जाएगा। धीमी आंच पर इसे लगातार हिलाते हुए मेल्ट करना है हमें। देखिए गुड़ हमारा मेल्ट होने लग गया है। आंच को हमें बिल्कुल ही धीमा रखना है और लगातार गुड़ को हिलाना है। धीरे धीरे पूरा गुड़ जो है वो मेल्ट हो जाएगा। देखिए गुड़ मेल्ट हो चुका है। हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पर और पकाना है, जिससे कि ये चाशनी है वो अच्छी तरह से बन जाए। आप देख सकते हैं कि गुड़ का कलर चेंज हो गया है, थोड़ा डार्क हो गया है, मतलब हमारी जो चाशनी है वो बन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे भुने हुए तिल। तिल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। हमें चाशनी चेक करने के लिए कि चाशनी तैयार हुई है या नहीं, कटोरी में लेना है थोड़ा सा पानी, उसमें चम्मच से थोड़ी सी चाशनी डालनी है। अगर चाशनी फैले नहीं, जम जाए तो मतलब हमारी चाशनी तैयार है। गुड़ और तिल को मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे थोड़ा ठंडा करेंगे। अब हम इसमें से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और इसके लड्डू बना लेंगे। देखिए ना मैंने हाथ पे पानी लगाया है और ना ही मैंने घी लगाया है, फिर भी आसानी से बिना चिपके लड्डू इसके बन रहे हैं। इसी तरह से हम सारे मिश्रण के अपनी पसंद के अकॉर्डिंग छोटे या बड़े साइज में लड्डू बना लेंगे। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितने सॉफ्ट बने हैं। इसी तरह से आप सफ़ेद तिल से भी लड्डू बना सकते हैं। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.